हम सबी को लगता है आने वाले समय में पृत्वी से इसकी टकर हो सकती है 23rd September 1991 में EDC Board Observatory के रेडर इमेजिन द्वारा इस एस्टोड की पहली तस्विर खीची गई थी जिसमें ये पता लगा कि इसकी रिशा हमारे पृत्वी की तरफ है और 2712 में से एक बार दर्टी से टकराने की प्रवल संभावनाय भी दिखाई दे रही है और इसके कारण साइंटिस्टों के लिए इसके उपर रिशर्च करना बहुत ज़रूरी हो गया है कारण से बनी इस एस्ट्रोइड में कही तरह के चट्टानों के साथ बहुत से अनुके मिनिरल्स भी मौचूदे जिसके अंदर हमारे सोलार सिस्टम के शुरुवाती दोर के मिनिरल्स भी मौचूदे जिससे की हमारा ब्रमान आखिर किस तरह से बना था उसके बारे में भी हमें बहुत से जानकारी मिलेगी लेकिन ये एस्टरोइड हमारे ले कितना खतरनाक है सबसे पहले ये जान लेते है अगर दर्ती पर एक 30 मीटर के आगार का उलका पिंड गिरता है तो दर्ती पर बहुत बड़ी तबाई मस सकती है क्योंकि 30 मीटर के ही आगार का एक उलका पिंड 1908 में साइबरिया में गिरा था और इसने 2000 स्क्वाइर किलोमिटर के एरिये को पूरी तरह से तैस नैस कर दिया था इस तबाई की इंटेंसिटी 30 मेकाटन टी एंटी के बराबर थी जो हिरोशीमा में हुए परमानों हामले से 250 गुना जारा थी लेकिन ऐसे छोटे आकार के एस्टोइड हमारे बायो मंडल में फ्रिक्शन के कारण नश्ट हो जाते है तो 30 मीटर के बदले अगर एस्टोइड का आकार 100 मीटर जितना हो तो उससे एक्स्टोजन 47 मेकाटन जितना होगा और ये तबाई दुनिया की सबसे खतरनाक हैड्रोजन बम तजार बम के बराबर होगा जी हाँ आप रहसा ही सुना तजार बम के बराबर होगा तो जिस जग ये 100 मीटर वाला एस्टोइड गिरेगा वाँ एक्स्टोजन इतना बयानक होगा कि शाहिदी वो जगह बविशम में इंसानों के रहने लायक रहे तो अब तक हमें 30 मीटर और 100 मीटर वाले एस्टोइड से क्या हो सकता है ये पता चला है लेकिन बिनु नाम का ये एस्टोइड आखिर कितना बड़ा है दरसल ये एस्टोइड 500 मीटर लंबी है और वजन 78 अरब किलोगराम के जितना है और जिससे होने वाला दमा का 800 मेगाटन TNT के बराबर होगा जो गी तजार बम से 160 गुना जादा खतरनाक है और ये दमा का सिर्फ कहीं देश नहीं बलकि किसे भी मादेश या कौटिनेट को खतम करने की ताकत रखता है हमारी खोशकिस्मत है कि दर्ती में 71 पसंट पानी है लेकिन इस पानी में भी अगर ये एस्टोइड गिरता है तब भी मासुनावी के जैसा माप्रेले होना तो निश्य थे तो अब इस एस्टोइड के साथ हमारी धर्ती से होने वाली टकर की कितनी प्रप्यविलिटी से वो देख लेते हैं तो ये एस्टोइड दोजार साथ में पहली बार धर्ती से 7,5,000 किलोमेटर की दूरी से गुजरेगा फिर उसके बाद 1235 में प्रित्वी से 3,000,000 किलोमेटर की दूरी से गुजरेगा लेकिन खुशकिसमती से इन दोनों बारी इसकी टकर प्रित्वी से नहीं होगी लेकिन साइंटिस्ट कम्पूटर सिमूलेशन के मताबिक ये एस्टोइड 1275 और 1296 के बीज के समय में एक नया रूप ले सकता है जिस वक्त ये दर्ती के बहुत करीब से गुजरेगा और इस समय दर्ती के साथ इसके टकर होने की 2712 में से एक चांस रहेगा जिस तरह एवेंजर्स मूवी में धेनोस को हराने के लिए टॉप्टर स्टेंज ने एक करोड 40 लाग पॉसिलिटिस देखी थी और उसमें से सिर्फ एक में ही वो थैनर्स को हरा पाये थे तो कुछ ऐसी पॉसिलिटिस इस बेनो के साथ दर्ती से टकर होने की है लेकिन एक बात तो कंफर में कि अगर इसके साथ हमारी टकर होती भी है तो आज के समय का कोई भी इंसान इस गटना को देखने के लिए चिंदा नहीं बचेगा क्योंकि ऐसी गटना 100 सालों से पहले तो होने नी वाली तो बेनो के बारे में इतनी जानकारी साइंटिस्टों को मिलने की वज़े इसे जुड़े स्पेस मिशन में छूपी है जो 18 सेप्टेमबर 2016 को औजिरी स्पेस क्राफ्ट को लॉंच करने से शुरू हुआ जिस स्पेस क्राफ्ट का मकसद एस्टूट बेनो में लेंड करके उसके सेंपल को एककटा करना और फिर सेंपल के साथ दर्ती पर वापस आना और इस काम को अंजाम देने में करीबन 9 से 10 सालों का समय लगेगा यानि कि 2025 तक ये मिशन समापत होगा इस मिशन को शुरू है साथ सालों से अधिक हो चुका है जिसमें ओजरी ने बेनो के बेहत करीब से हमें ये हाई कॉलिटी इबेज पेचिये जिस मिशन को पूरा करने में 5 खरब 55 अरब और 92 करोड रुपे लगे है अब इतना सारा पैशा खर्च करने के बीचे साइंटिस्टों के पास कुछ स्टॉंग रीजन है पहला बेनो एश्टूड के सेंपल से हमें अमारे शोर मंडल की संड़ाचना के बारे में बहुत जरूरी जानकाली मिलेगी जिससे ब्रमान के बहुत से अंसूजे रैसों का खुलासा होगा और इस पर रिसर्च करने का दूसरा रिजन अगर पविश्यम में इसके साथ धर्थी की टकर हुई तो किस तरह से हम इस एश्टूड को धर्थी के बार खतम कर पाएंगे साइंटिस्ट ने जानने की कोशिश कर रहे जिससे पर विश्यम में करणों लोगों की जान बचेगी तो अगर पर विश्यम में बेनू की टकर धर्थी से हुई तो क्या तब तक हम टेक्नोलोजी के शेत्र में इतना एडवास हो जाएंगे इसे दर्ती के बाहर ही खतम कर देंगे या तब भी इससे बचपाना ना मुंकी नो जाएगा अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बता है और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगाओ तब इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के शाथ शेर जरूर करना